अब वक्त हो गया हमारी स्पेशल रिपोर्ट का और आज स्पेशल रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं कि बांगलादेश के ढाका का हिंदुस्तान के ढाका से टेरर कनेक्शन क्या है नेपाल बॉर्डर के करीब पूर्वी चमपारंड जिले में ढाका के एक ऐसे स्लीपर सेल का खुला हुआ है जिसे एनाईय भी हैरान है और आपको अब दिखाते हैं कि देश में बैन आतंग की संगठन जे एमबी का स्लीपर सेल वहां अक्टिव कैसे हुआ पूरा खुला सा इस ऑपरेशन ढाका में पूर्वी चमपारंड के ढाका से असगर अली की गिरफतारी के बाद बिहार से जो स्लीपर सेल की बाद थी वो एक बार फिर से साबित हुई है जिस तरह से असगर अली की एनाईय ने गिरफतारी की है उसके बाद बिहार का सीधा कनेक्शन जे एमबी यानि की जो बांगला देशी आतंकी संगठन है उससे सीधे जुड़ा है अब नाईये इस पर पूरी जाच कर रही है और जो नाईये के पास सबूत मिले है उसके आधार पर जो यहां पर असगर अली है उसने अपने लैप्टॉप से कई युवाओं को मॉटिवेस्टनल जो स्पीच है वो दिया औ आज हम आपको बिहार के ढाका से वो ग्राउंड रिपोर्ट दिखाते हैं कि आखिर इस पूरे मामले में क्या कुछ हुआ है नाम असगर अली बेशा मौलवी आरोप टेरर लिंक एक्शन गिरफतार जामिया मारिया निस्वा मदर्सा ढाका खुर्वी चंपारन बिहार इसी मदर्से में लड़कियों को कुरान शरीफ और हदीथ की तालीम देने वाले मौलवी मुफ्ती असगर अली को एनाईये ने गिरफतार किया है आरोप बहुत संगीन है असगर अली पर हिंदुस्तान के धाका में रहकर बंगलादेश की राज़धानी धाका के आतंकी संगटन जमातल मुजाहिद्दीन से जुड़े होने और हिंदुस्तानी मुस्लिम बच्चों नौजवानों को आउनलाइन ब्रेनवाश करने के आरोप में गिरफतार किया गिया 19 जुलाई को एनाईये की टीम ने असगर अली को बिहार के मुतिहारी से खरीब 26 किलो मिटर दूब धाका के इसी मदर्से से धर्दब होचा मुफ्ती असगर परतेश में बेन आतंकी जमात के लिए स्लिपर सिल की तरह काम करने जैसे बेहत गंभीर आरोप हैं ऐसे में टाइमसनाव नौभारत की टीम ने उस मदर्से में जाकर असगर के अतीत की तहकिकात थी मुफ्ती असगर अली फिलाल एनाईय की हिरासत में है खबर तो ये भी कि उसे एनाईय की टीम उत्तर प्रदेश ले गई है असगर अली कहां का रहने वाला है उसने तालीम कहां से हासिल की जमातल मुजाहिदीन से उसके तार कैसे जुड़े आपको हर बात बताएंगे लेकिन उससे पहले धाका के जामिया मारिया निश्वा मदर्से के उसमौलवी की बात सुनिये जिसे असगर अली के साथ हिरासत में लेने और शुरुवाती पूछताज के बाद एनाईय ने छोड़ दिया इसतारिक को जो एनाईय की टीम आय थी तो आपको भी ले गई थी ठाने पर जी हमको भी ले गई थी अच्छा कुछ एनाईय ने हैं इंटररेगेशन क्यापनाया वो हम लोगों से यही पूछ गच किया उनके मुतालिक के भाई यहां क्या करते थे कब से हैं तो उनसे यही बताया कि यह तो अभी हाल फिल हाल जो है न यह आये हैं मुश्किल से हम लोगों की तो चुटी हुई थी बकरईत की लगभग 12-15 रोज की तो सब ले करके वो एक डेड़ महीना से यहां है इनकी चुटी जो है न सनीचर त यह तो लगभग जो है न डेड़ बजे के बाद वो पहुँचे यहां 2 बजे के बाद समझे तो तो कुछ ही देर के बाद NIA की टीम यहा आई झो है न यहां पहुछी पहुचने के बाद उनको हिरासत में मूबायल वगरा लिया असकर अली इस मदर्से में दो महीने पहले ही आया था वो यहां की मस्जिद के नायब इमाम मुहम्मद निसार के साथ रहता था असकर जिस मस्जिद में था आपको वहां भी ले चलेंगे लेकिन उससे पहले मदर्शे के मौल भी ताजुदीन से असकर अली की कहानी सुनिये बात के और मामलात के दरमयान तो इस तरह का कुछ लगा नहीं अब रहा सवाल के कोई भी एदारा जो है किसी आदमी को अगर रखता है तो उसका एक रूल रेशन है कि तीन महीना से छे महीना तक उसका जाँच करता है कि इस आदमी का बैक गराउंड जो है किसी तरह का कोई गरबड है या नहीं है या हम जो जिस काम के लिए रखें हैं उस काम में किसी तरह का इसमें फोल्ड है काम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे उसके बाद उसकी बहाली होती है तो वो जांची के दरमयान में अभी थे उनसे कोई मिलने जुलने भी आता था क्या यहां कभी ऐसा कोई कोई मिलने जुलने नहीं आता था कभी नहीं आता था और हम अकेले रहते थे उसके बाद खाना खाते थे, फिर दो बज़े से किलास में लग जाते थे फिर उसके बाद जो है ना पांच बज़े तक जो है ना चुटी होती थी तो सब इधर उधर चले जाते थे, लेकिन इस तरह का कोई काम उनका न तो नहीं देखा NIA की टीम ने मुफ्ती असकर अली से बड़ी तादाद में मजहभी किताबें जब्त करने के साथ उसके लेपटॉप को भी अपने साथ ले गई लेपटॉप भी एक NIA ले लिया तो लेपटॉप तो पहले से तो नहीं था वो साथ में अभी लाए थे तो लेपटॉप में अब क्या है हम लोग तो इंगलीज वगारा पढ़े नहीं है कि उसमें क्या है नहीं है वैसे मदरसी का एक लेपटॉप है तो हमारे यहां जो बच्चियों के तालिम में एक जुड़ा हुआ एक वो भी है कि उसको कुछ जो है ना कंप्यूटर का यह भी सिख्चा भी देते हैं और पढ़ाई का जो है निजाम हम लोग बनाए हुए हैं सुबह से ग्यारा बज़े तक का जो निजाम है वो मदरसे की तालिम देते हैं और दो बज़े से पांच पढ़ाते थे क्या पढ़ाई वो उर्दू अर्भी पढ़ाते थे और कुछ जो है ना हिंदी के जो है ना तीसरी चौंथी के किलास के बच्चीयों को भी कुछ पढ़ाते थे मुफ्ती असगर जिस मदरसे में दो दिन पहले तक लड़कियों को मज़वी तालीम देता था उसके अंदर का नजारा आज कैसा है वो भी देखी मदरसा है जहां पर असगर अली पढ़ाते थे और यहीं से उनको गिरखतार NIA की टीम ने भी ती है जैसा कि यहां के जो सिक्षक हैं वो बता रहे हैं कि पिछले दो महिने से ही वो यहां आये थे और काफी कम समय हुआ था उनको यहां पर पढ़ाते हुए और ऐसे में उनको यहां से NIA की टीम लेकर गई है जो आरोप है उन पर वो काफी गंभीर आरोप है बंगलादेश के आतंकी संगठन से जुड़े होने का आरोप है और उसका क्या होगा NIA उसकी जांच करेगी हमने मदर्से की लड़कियों से भी बात की पूछा कि जिस शक्स को बैन आतंकी संगठन से जुड़े होने के आरोप में गिरफतार किया गया है वो उन्हें क्या पढ़ाता था कैसा इंसान था तो लड़कियों ने जो कहा उसे सुनना भी बहुत ज़रूरी थी किया पर折ी है निशे अभी जो असगर अली थे यहां पर उनको जानते करा थे जी क्या पराटते जी अच्छा चाहिए अिवा पढूरान सरीफ पढ़ाते थे अच्छे पढ़ाते थे जी इसे इनसान थे तुम लोग चुकी स्थुडेंटu लगातार मिलत लगता था उनका वेका बहुत अच्छे थे और क्या-क्या बाते होती थी क्या कुछ बताया थे वो जी नाई बस पढ़ाय के मतलिक बाते करते थे तो और कुछ नहीं पढ़ाई हो रही है अभी तो उर्दू पढ़ाया यह यह जो अस्गर अली थे वो पढ़ाते थे जी पुलिस आगे गिरफतार करके ले गई, कैसा अब लग रहा है? बहुत बहुत लग रहा है, वो तो बहुत अच्छे से, पर पता नहीं आप लोग की ले गई से पुलिस है यह मदर्सा रिजिनेंशियल है, यानि यहां पढ़ने वाली लड़कियां रहती भी यही है लेकिन अब आतंकी गति वीडियों में श्रामिल होने के आरोप में, यहां के मौलवी की गिरफतारी से उन लोगों के जहन में डर बैठ गया है जिनकी बेटियां यहां रहकर पढ़ाई करती है जाहिर सी बात है, अब तो मालूम करने की चीज़ है, यह मदरसा में तो इस धंकी बात नहीं होती है यह कहां से कहां लिंक है, क्या है नहीं है, अगर ऐसा है तो बहुत अफसोसनाग बात है अब बात्चीत जो उस दिन हुई थी, आप लोग कभी ऐसा लगा कि इस तरह के मदरसे के सब काखजात वगरा काम जो है, उसके बारे में वो सब मस्रूफ थे उसमें काखज पत्तर बच्चे कितने दिन रहे, नहीं रहे, कोन बच्चा कैसे जा रहा है, नहीं है, वो सब रिजिटर वगरा मेंटेन करके हमको बच्चे रिसीट करवाए किये थे हम लोग तो मन में थोड़ा सा लगता है कि जाहिर से बात है इस मदर्से के करता धरता धाका की जामा मस्जिद के नायब इमाम मुहमत निसार है, जो असगर अली की टीम आई थी और यहां पर उनका कई सामान, हम बात कर रहे हैं आपसे, क्या कुछ था यहां पर असगर अली है, यहां पर जो मिल यह मुथिनिसार साई के स्टाब थे, मुदर्से के स्टाब थे, वहां पढ़ाते थे, मुथिनिसार, चुँके इसमे नायब इमाम थे, उन्हीं के नाम पर रूम इलोट था, और वह क्यों भेजते थे, मस्जीर में सोने के लिए इसका जवाब होई देंगे कल जो है कमीटी जो है इस सारे सुरे रतहाल को देखते वे मुफ्ती निसार साथ को इसे बर्खास कर दिया परसासन के नजर में वो अगर गुनागार है तो उसको कड़ी से कड़ी सजा मिले इसके लिए हम लोग उसमें कुछ किसी तरह का इंटरफेर नहीं करेंगे और अगर वो जो दोसी है तो उसके उपर कारवाई की जाए पुर्वी चंपारान पुलिस ने भी इस बात पर मुहर लगा दी है कि असकर अली को भौपाल के जमातुल मुजाहितीन मौड्यूल केस में गिरफतार किया गया NIA की टीम लखनव टीम यहां पर आई थी एक केस के सिलसले में इन्वेस्टिगेट करने के लिए उनका केस एक भौपाल का था और उन्हें ऐसा सूचना था कि उनका एक सस्पेक्ट यहां ढाका थाना छेतर में रह रहा है हम लोग उन्हें लीगल हेल्प प्रोवाइट करते हुए एक्यूस्ट की अरेस्टिंग इंस्योड की जब एक्यूस्ट अरेस्ट हुआ तो पता चला कि वो लोकल एक मौस्क है उसमें एक महीने से मुफ्ती का काम कर रहा था एनाईय की जो प्राइमा फेजी पूछ ताच हुई है उसमें ऐसा पता चला है कि वो जेमबी मॉड्यूल का सदस्य रहा है और फर्दर सारे इंड्स को एनाईय इंवेस्टिगेट कर रही है नेपाल बॉर्डर के करीब जिस तरह से पहले पिहार के दर्वंगा का पियाफाइ कनेक्शन सामने आया और अब मुतिहारी के ढाका से जमातुल मुजाहिदीन से जुड़े मौलवी को पकड़ा गया है यह बहुत चिंता जनक है आतंकियों का कनेक्शन्स बिहार से जरूर निकल रहा है जितने भी आतंकवादी घटना हो रही है इसका मतलब है कि बिहार में स्लिपर सेल्स अच्छी संख्या में मौझूद हैं और इस स्लिपर सेल को निश्चित तोर पे प्रशासन ब्रेक करेगा हलांकि बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष को ये नहीं भूलना चाहिए कि इस स्लिपर सेल को लोकल पुलिस प्रशासन ने नहीं बलकि राष्ट्रिय जांच एजनसी ने ब्रिक किया है बहराल आपको उस केज के बारे में भी बता देते हैं जिसकी जांच का दाइरा भोपाल से बिहार के ढाका तक पहुँच गया है इसी साल मार्च में मध्यपरदेश की राजधानी भोपाल से जेमबी से जुड़े चार संदिक दातंकियों को पकड़ा गया चारों बांगलादेशी नागरिक थे जो हिंदोस्तान में बांगलादेशी आतंकि संगठन के स्लिपर सिल्फ बनाने की फिराक में थे भारत सरकार ने 23 मई 2019 को जमातुल मुझाहितीन बांगलादेश को यूए पी ए कानून के तहत बैन कर दिया था बावजूद इसके भारत में इसकी गतिविदियां रुकने का नाम नहीं ले रही है इसी महीने असम की राजधानी गोहाटी से जेमबी के संदिक दातंकि को गिरफतार किया गया जुलाई 2021 में कुलकाता के हरिदेवपूर इलाके से जेमबी के तीन संदिक दातंकियों को पकड़ा गया जबकि नॉमबर 2021 में एनाईये ने पश्चिमंगाल के साउथ 24 परगना से जेमबी के एक संदिक दातंकि को गिरफतार किया अक्टूबर 2019 में तब के एनाईये प्रमुक YC मोदी ने बताया कि जमातुल मुजाहिदीन बांगलादेश पूरे भारत में पैर पसारने की साजिश में जुटा है एनाईये ने ऐसे 125 संदिक्दों के लिस्ट भी अलग-अलग राज्जियों से शियर की थी जिहाद की फ्रेक्टरी जमातुल मुजाहिदीन बांगलादेश 2018 के बोद गया ब्लास्ट समेथ कई आतंकी वारदातों में शामिल रहा इस आतंकी जमात का गठन 1999 में बांगलादेश की राजधानी धाका में हुआ जे-मबी बांगलादेश में कई फिराईन हमलों और आतंकी वारदातों में शामिल रहा है इस आतंकी संगटन ने 17 अगस 2005 को बांगलादेश के 64 में से 63 जिले को करीब 7 मिनट तक बम धमाकों से दहला दिया था ऐसे में इस खतरनाक आतंकी संगटन के स्लिपर सिल्का हिंदोस्तान में पैर पसारना बहुत बड़ा चैलेंज बन गया है एनाईय ने जिस तरह से इसके देश्चत गर्दों पर शिकंजा कसा है उसी तरह से राज्यों के पुलिस को भी सातंकी जमात के नापाक मनसूबों को नाकाम करना होगा साकेत सिंग, टाइमस नवनो भारत, धाका, पुर्वी चंपारन, बिहार